हेलो फ्रेंड, आज हम बनाएंगे साबूदाने की खिचड़ी, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी और खिली खिली एकदम। उसके लिए हमने साबूदाने को छः से सात घंटे भिगो दिया था। यहाँ पे हमने डाल दिया है कढ़ाई में तेल। तेल गरम हो चुका, मूंगफली डाल दी। अब मूंगफली को भी हम मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे। अगर आपको तेल नहीं पसंद है तो इसे आप घी में भी बना सकते हैं। ये देखिए हमारा मूंगफली चटकने लग गया है, तो इसको भी हम अब निकाल लेंगे। और यहाँ पे हम अपने आलू भी फ्राई कर लेंगे। आलू को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लें। अगर आपको आलू पसंद है तो डालें, वरना आलू ना डालें। ये देखिए हमारे आलू फ्राई हो गए हैं, इनका कलर भी अच्छा हो गया है। अब इनको हम निकाल लेते हैं। उसके बाद हम डालेंगे कढ़ाई में एक चम्मच जीरा, करी पत्ता, इन सबको भी हम अच्छी तरह से चटका लेंगे और साथ में डालेंगे हरी मिर्च। ये भी हमारे अच्छी तरह से हो गए हैं। अब इनमें हम डालेंगे साबूदाना। साबूदाना हमने डाल दिया। जैसे ही आप साबूदाना डालें, साथ में डालें पिसी हुई दरदरी वाली मूंगफली। अब इन मूंगफली को अच्छी तरह से मिला लें। हमारे मूंगफली और साबूदाना अच्छी तरह से मिल गए हैं और स्वाद अनुसार यहाँ डाल देंगे नमक और साथ में मूंगफली फ्राई की हुई और आलू, इनको भी हम अच्छी तरह से मिला देंगे। चारों ओर आप इन्हें अच्छी तरह से मिला दें और साथ ही में हम डाल देंगे एक नींबू। नींबू को भी हम चारों ओर निचोड़ लेंगे और साथ ही में डाल देंगे काली मिर्च, चीनी आधा आधा चम्मच। इनको भी हम अच्छी तरह से मिला लें और यहीं पे पाँच से छः मिनट के लिए हम इन्हें ढककर पका लेंगे लो फ्लेम पे। पाँच से छः मिनट हो गए हैं। ये देखिए हमारा साबूदाना बिल्कुल रेडी है। हमने दो कटोरी साबूदाना लिया था और एक कटोरी दरदरी पीसी मूंगफली, साबूदाना जो कि फूल के और ज़्यादा हो गए थे। अब इसमें डालेंगे हम हरा धनिया। तो ये देखिए हमारी साबूदाना खिचड़ी कितनी खिली खिली बनी हुई है, है ना, एकदम परफेक्ट खिचड़ी। तो आप भी इसी तरह एक बार ट्राई करके ज़रूर देखें।